अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in the video. इस वीडियो से पहले हम बात कर चुके हैं कि अगर आप अपना बिजनेस वेंचर क्रिएट करना चाहते हैं तो आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं। आप एक सोल प्रोप्राइटर बन सकते हैं, आप एक पार्टनरशिप फर्म खोल सकते हैं। उसके अलावा दो ऑप्शंस और हैं, और वो है आ, कि आप एक एनजीओ भी खोल सकते हैं और आप एक कंपनी भी इस्टेब्लिश कर सकते हैं, which is the agenda of the video. यानी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि एक एनजीओ किस तरह से खोली जा सकती है और एक कंपनी कितने टाइप्स की होती है। पर्पस क्या है? पर्पस सिर्फ यह है कि आपको मालूम हो कि बीइंग एन एंटरप्रेन्योर आपके पास क्या क्या चॉइसेस अवेलेबल हैं जब हम बात करते हैं कि आपने कोई भी वेंचर स्टार्ट करना है, चाहे वो कमर्शियल हो चाहे वो नॉन कमर्शियल हो। सबसे पहले आ जाते हैं एनजीओज़ के बारे में बात करते हैं। एनजीओज़ यानी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस बेसिकली है क्या? If you look at the definition तो तीन मेन आपको कंपोनेंट्स नज़र आएंगे। नंबर एक, एनजीओ जो है जब वो बनाई जाती है तो सबसे पहली ऑप्शन उसके उसके पास जो सबसे अच्छी बात होती है उसको टैक्स फ्री कर दिया जाता है। गवर्नमेंट उसके ऊपर टैक्स इम्पोज नहीं करती है। रीज़न क्या है कि एनजीओ बनाई ही जाती है इसलिए ताकि एक पब्लिक बेनिफिट, एक सोशल वेलफेयर का काम किया जा सके, लोगों की ज़िंदगी में, मार्जिनलाइज लोगों की ज़िंदगी में कुछ ईज़ लाई जा सके। और ये एनजीओज ऑर्गेनाइजेशन, ये जो जितनी भी एनजीओज हैं बेसिकली ये गवर्नमेंट की एक बहुत बड़ी सपोर्ट होती है। गवर्नमेंट भी लोगों, गवर्नमेंट की भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि लोग उनको टैक्स पे करते हैं तो गवर्नमेंट उसके मुकाबले में लोगों को फैसिलिटेट करें, और जहां गवर्नमेंट फैसिलिटेट नहीं कर पाती मार्जिनलाइज ग्रुप को, वहाँ फिर ये एनजीओज काम करते हैं। सेकेंड कंपोनेंट्स, जो भी डोनेशंस इन एनजीओज को दी जाती हैं, ये डोनेशंस चाहे हम इंडिविजुअल्स दें चाहे कोई बिजनेसेस दें, ये डोनेशंस टैक्स डिडक्टेबल होती हैं। यानी अगर मैंने ये डोनेशन दिया है तो और मेरे पास उसका एक प्रूफ है तो मैं अपने इनकम टैक्स रिटर्न में शो कर सकती हूँ कि मैंने ये डोनेशन दी थी और उस डोनेशन का मुझे टैक्स रिबेट मिल जाता है, यानी टैक्स एग्जाम्पशन मिल जाती है। उसके अलावा जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि जितनी भी डोनेशंस कंपनी को भी यानी एनजीओ को भी जो मिल रही होती है उसके ऊपर भी गवर्नमेंट उसको टैक्स नहीं लगाती। सो तीन मेन कंपोनेंट्स आपके सामने आ गए। नंबर एक, एनजीओ बनाई ही इसलिए जाती है ताकि मार्जिनलाइज ग्रुप या किसी स्पेशल पर्पस को सर्व किया जा सके, ये गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रहे होते हैं। नंबर तीन, इनके ऊपर जो इनकम आ रही होती है उस पर टैक्स नहीं लगता। और नंबर चार, जो इनको डोनेशंस दे रहे होते हैं उन पर भी टैक्स नहीं लगता। अब आप ये सोच रहे होंगे कि क्या एनजीओज भी एंटरप्रेन्योरियल वेंचर्स की लिस्ट में आते हैं? The answer is why not. अगर हम बात करें ईदी फाउंडेशन की, आप देखेंगे कि ये एक ऐसी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो इस वक्त मल्टीपल प्रोडक्ट्स में डील कर रही है। वो मल्टीपल सर्विसेज दे रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर दे रहे हैं, पाकिस्तान से बाहर दे रहे हैं। तो वेंचर तो एक एस्टैब्लिश हुआ, सर्विसेज भी वो डिलीवर कर रहे हैं, टीम्स भी उनके पास काम कर रही हैं, ठीक है। और ईदी साहब को हम कंसिडर करते हैं एज एन सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर। और आप देखेंगे कि सक्सेशन भी हुई है उनके बाद, अब उनकी फैमिली जो है।
They are taking care of this organization. वो अलग बात है कि इसका पर्पज़ जो है वो नॉन कमर्शियल है, बट अगेन क्या ये ऑन्टरप्रेन्योरियल वेंचर है, क्या इसके इसके सारे करेक्टरिस्टिक्स ऐसे हैं? The answer is yes, it is an organization. सिर्फ मकसद क्या है, पर्पज़ क्या है कि ये नॉन कमर्शियल है, फॉर बिजनेस नहीं है और ये लोगों को सर्विस प्रोवाइड कर रही है। अब बात आती है कि आप बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, क्योंकि ज़रूरी नहीं है, आप हो सकता है कि आप बहुत से ऐसे आपने एंटरप्रेन्योर्स देखे हैं, हमने शायद उसकी एग्जांपल्स भी आपसे शेयर की थी कि वो कमर्शियल एंटरप्रेन्योर्स थे, यानी अपना एक कमर्शियल बिजनेस चला रहे थे। जब उन्होंने अपना बिजनेस ग्रो कर लिया तो उसके बाद उन्होंने जो वेंचर्स इस्टेब्लिश किए वो नॉन कमर्शियल थे। अगर आपको एग्जांपल दी जा सके very quickly from the international platform, तो बिल गेट्स की एग्जांपल है, जिन्होंने पहले अपना पूरा एक बिजनेस खड़ा किया फॉर कमर्शियल पर्पसेस और अब वो फोकस कर रहे हैं उन वेंचर्स की तरफ जो कि नॉन कमर्शियल हैं, जो जो कि लोगों की सर्विस के लिए हैं, पब्लिक सर्विस के लिए हैं। अब हम बात करते हैं, आपको थोड़ा सा आइडिया दे देते हैं कि अगर आप एक एनजीओ ओपन करना चाहते हैं, let us suppose you are in Punjab province और आप पंजाब के अंदर रहते हुए अपनी एक एनजीओ बनाना चाहते हैं, तो आपके पास मेन सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन क्या है? एनजीओज पंजाब के अंदर, पंजाब प्रोविंस के अंदर जो देख रहे होते हैं, that is social welfare department, government of Punjab, और उनकी जो यूआरएल है वो आपको ऑन स्क्रीन शो हो रहा है। अगर आप इस एक वेबसाइट के लिंक पे जाते हैं और एनजीओ ओपन करना चाहते हैं पंजाब के अंदर, तो आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है, किस तरह से आपने क्या क्या डॉक्यूमेंट्स जो है वो अप्लाई करने हैं, उसके अलावा आप कितने डिफरेंट लेवल्स के ऊपर अपनी एनजीओज़ को जो है वो ओपन कर सकते हैं और आपके ऊपर एनजीओ को रजिस्टर करने के बाद क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती हैं कि आपने कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स मेंटेन करते हैं। यानी अगर आप इस वेबसाइट पे जाएंगे तो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट जो है वो आपको एक प्रॉपर गाइडलाइन प्रोवाइड करेगा जो कि voluntary social welfare agency registration and control ordinance 1961 के अकॉर्डिंग है। आप एनजीओज बना सकते हैं डिफरेंट लेवल्स के ऊपर। जो लेवल इन्होंने डिफाइन किए हैं, one is the local level, यानी आप कम्युनिटी नेबरहुड के ऊपर छोटी सी एनजीओ बनाना चाह रहे हैं, या आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बनाना चाह रहे हैं, या आप डिविजनल लेवल पे बनाना चाह रहे हैं, या आप प्रोविजनल लेवल पे बनाना चाह रहे हैं, किस लेवल की आप एनजीओ बनाना चाह रहे हैं और उसके लिए आपके पास क्या रिक्वायरमेंट्स है, क्या मिनिमम रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या रजिस्ट्रेशन फ़ी है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। Again if you want to open an NGO in Punjab province. इसी तरह आप अपने अपने प्रोविंस में देखिए कि आपके प्रोविंस में कहाँ कहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है कि अगर आप कोई नॉन कमर्शियल बिजनेस करना चाहते हैं तो उसको किस तरह से रजिस्टर करेंगे आप।
हमारे पास जो नेक्स्ट ऑप्शन है दैट इज़ कंपनी. अच्छा, कंपनी के बारे में सोचा ये जाता था कि अगर बिज़नेस बहुत ग्रो कर गया ना, यानी हमने सोचा हुआ है कि सोल प्रोप्राइटर, सोल प्रोप्राइटर से पार्टनरशिप, पार्टनरशिप से फिर कंपनी आती है। लेकिन कुछ अमेंडमेंट्स ऐसी हुई हैं रिसेंटली कि जिसमें जो कंपनी है उसको इस्टेब्लिश करना और ज़्यादा लॉ ने हमारे लिए आसान कर दिया है। एक बात याद रखिएगा, पाकिस्तान के अंदर कंपनी अगर आप बनाना चाह रहे हैं तो उसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो Securities and Exchange Commission of Pakistan SECP जो है उसको देखता है। उसका यूआरएल आपके सामने स्क्रीन पर नज़र आ रहा है। ई सर्विसेज हैं इनकी, आप जाइए अपनी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कीजिए and you can register your company as well. Company आपके पास, अगर मैं मेन कैटेगरीज बताऊं तो आपके पास चार तरह की कंपनीज हैं जो आप रजिस्टर कर सकते हैं। The first one is single member company, the second is limited liability partnership, the third is private limited company and the fourth is public limited company. अब आ जाते हैं सबसे पहले सिंगल मेंबर कंपनी की तरफ। सोल प्रोप्राइटरशिप की जो हमने बात की थी तो हमने सोल प्रोप्राइटर की कुछ करेक्टरिस्टिक्स बताए थे कि जी सोल प्रोप्राइटर का प्रॉब्लम ये होता है कि उसी का नाम उसके बिजनेस का नाम है, उसी के अकाउंट्स उसके बिजनेस के लिए यूज़ हो रहे होते हैं, उसकी सेपरेट कोई लीगल एंटिटी नहीं होती, बेचारे की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, यहाँ बिजनेस डूबा नहीं, क्रेडिटर्स उसके पूरे के पूरे घर को बेच सकते हैं अपने जो ड्यूज़ हैं उसको क्लियर करने के लिए। एक्चुअली सोल प्रोप्राइटर को थोड़ी सी प्रोटेक्शन देने के लिए सिंगल मेंबर कंपनी का कॉन्सेप्ट जो है वो लाया गया है और ये इंट्रोड्यूस हुआ है कंपनीज एक्ट 2017 के तहत। एक ऑनर भी जो है वो एक सिंगल मेंबर कंपनी उसको रजिस्टर कर सकता है विद SECP। उसका फ़ायदा ये होता है कि आपकी सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, तो सेपरेट लीगल एंटिटी का फ़ायदा ये होता है कि जो सोल प्रोप्राइटर होता है वो और उसका बिजनेस यानी उसकी ब्रांड इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल अलग अलग हो जाती है। सो, ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़ी कंपनी हो, हाँ इसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होंगी, वो रिक्वायरमेंट्स आपको SECP से मिल जाएंगी कि एक सिंगल मेंबर कंपनी को रजिस्टर करने के लिए आपके पास मिनिमम कितने मेंबर्स होने चाहिए, मिनिमम कितनी कैपिटल की रिक्वायरमेंट्स हैं और उसके अलावा जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट्स हैं वो क्या है। बट आप एक सिंगल मेंबर कंपनी रजिस्टर करवा सकते हैं। फिर आ जाती है लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप की तरफ। ये भी एक बहुत अच्छी अमेंडमेंट है जो आई है और ये अमेंडमेंट आई है मई 2018 में और ये भी social security of commission Pakistan ने जो है वो लॉन्च की है। पर्पज़ इसका भी यही था। पार्टनरशिप जब हमने बात की थी तो पार्टनरशिप भी हमने कहा था कि कुछ पार्टनर्स ऐसे होते हैं जिनकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है और वो डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। बिजनेस गॉड फॉरबिड अगर बैठ गया तो उनकी सारी की सारी पर्सनल प्रॉपर्टी सेल हो जाती है ताकि ड्यूज़ जो है वो क्लियर हो सकें। ये पार्टनरशिप फर्म को इस कंपनी के जो सारे प्रिविलेजेस होते हैं उसको एंजॉय करवाने का एक तरीका है कि आप पार्टनरशिप में रहें मगर कम, जो एक कंपनी के स्टेटस होता है आप उसको भी एंजॉय करें। दो या दो से ज़्यादा लोग लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप को रजिस्टर कर सकते हैं। uh, जब ये एक एग्रीमेंट में एंटर होते हैं तो ये एग्रीमेंट आपको रजिस्टर करना पड़ता है अगेन विद SECP as, यानी कि आपको अपनी कंपनी को रजिस्टर करवाना पड़ता है एज लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। ठीक है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप का भी अगेन फ़ायदा ये होता है कि आप और आपके business they they become the separate legal entity और आपकी लायबिलिटी लिमिटेड हो जाती है। और लायबिलिटी लिमिटेड होने का फ़ायदा यही होता है कि आप बिज़नेस में अपने आप को ज़्यादा सिक्योर फील करते हैं, यानी एक सर्टन अमाउंट तक आप लायबल होता है। ऐसा नहीं होता कि बिज़नेस डूबा या कोई पार्टनर भाग गया कोई फ्रॉड करके तो आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी की पूरी की पूरी बिक गई। सो बेसिकली ये पार्टनरशिप को एक लीगल सपोर्ट प्रोवाइड की गई है जो बहुत अच्छी है। अब आ जाते हैं प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के बारे में। आपने किसी न किसी कोर्स में या इंट्रोडक्शन टू बिजनेस में ज़रूर पढ़ा होगा कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज होती हैं। इसको भी हम SECP के साथ ही जाके रजिस्टर करवाते हैं। दो या दो से ज़्यादा लोग इसको मिलके कंपनी को बनाते हैं। ऑब्वियसली इसकी कुछ सर्टन रिक्वायरमेंट्स होती हैं, आपको कितनी लिमिटेड अमाउंट ऑफ कैपिटल चाहिए, कितने लिमिटेड अमाउंट ऑफ मेंबर्स चाहिए, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। हाँ, लिमिटेड लायबिलिटी वो सॉरी इसके शेयर्स जो हैं वो पब्लिकली बिकते नहीं हैं, यानी कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी अपने शेयर्स को ट्रेड नहीं कर सकती स्टॉक एक्सचेंज के अंदर, और जो पार्टनर्स हैं इनके वो लायबल होते हैं बस उतनी ही अमाउंट के लिए जितनी अमाउंट के लिए उन्होंने शेयर्स को बाय किया हुआ है। पार्टनर्स की एंटिटी बिल्कुल अलग होती है, कंपनी की अपनी बिल्कुल अलग सेपरेट लीगल एंटिटी होती है। और उसके बाद आ जाती है पब्लिक लिमिटेड कंपनी, वो कंपनीज जिनके शेयर स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ट्रेड हो रहे होते हैं। इसकी भी रिक्वायरमेंट बिल्कुल मुख्तलिफ है। रजिस्टर अगेन ये SECP के साथ ही होगी। जितने आपके पास शेयर्स होंगे उतनी ही आपकी लायबिलिटी है। हाँ, पब्लिक लिमिटेड कंपनी के जो दो जो प्राइवेट लिमिटेड से इसको काफ़ी हद तक डिफ़र करते हैं इनिशियली। एक तो ये कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी अपने शेयर्स पब्लिकली ऑफर नहीं कर सकती, public limited company stock exchange में ट्रेड कर रही होती है अपने शेयर्स के साथ। दूसरी, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के ऊपर कुछ सर्टन ऑडिट की कंडीशंस होती हैं, बट पब्लिक लिमिटेड कंपनी के लिए तो ये कंपलसरी होता है कि उन्होंने अपने अकाउंट्स पब्लिक करने होते हैं, अपने बैलेंस शीट्स को पब्लिक करना होता है। सो, आप अगर बिजनेस करना चाह रहे हैं और रजिस्टर करना चाह रहे हैं और कंपनी ही रजिस्टर करना चाह रहे हैं तो आपके पास ये चार ऑप्शंस अवेलेबल हैं। आपने इनिशियली सेटअप करना है या ग्रो करना है, आप कंपनी को किस तौर पे रजिस्टर करना चाहते हैं, it is up to you. ये सारी इंफॉर्मेशन आपके लिए इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बीइंग एन एंटरप्रेन्योर, ताकि जब भी आप, चाहे आप लीगल एक्सपर्टीज़ ही क्यों ना, जिसे कहते हैं यानी कि लीगल सर्विसेज ही क्यों ना हायर कर रहे हों, but at least you must know कि आप जो लीगल सर्विसेज हायर कर रहे हैं वो आपको मिसगाइड नहीं कर रहे, बिकॉज डे एंड के ऊपर जो भी डिसीजन होगा उसके रिस्पॉन्सिबल आप बीइंग एन एंटरप्रेन्योर अकेले ठहराए जाएंगे। See you in the next video.